नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। Delhi की हाई कोर्ट ने समान नागरिक संहिता को लेकर टिप्पणी की है और उन्होंने कहा है कि सरकार को इस दिशा में काम करना चाहिए। आपको बताएं, इसके पहले उन्नीस में देश की सुप्रीम कोर्ट ने इसी तरह की टिप्पणी की थी कि देश में अब बहुत समय हो गया जब बाबा साहब अंबेडकर ने जब ये संविधान की रचना की थी, देश आजाद हुआ था, धारा 44 में ये प्रावधान डाला गया था कि सभी धर्म अपनी अपनी आचार संहिता बना सकते हैं और धर्मों की आजादी रहेगी, अपने अनुसार नियम बनाकर अपने धर्मों का प्रचार प्रसार और उसके नियम कायदे कानून बना लें। और इसलिए इस देश में जो कई धर्मों के मेलजोल का एक देश है, जहां हिंदू भी हैं, जहां ईसाई भी हैं, जहां मुस्लिम भी हैं, जहां पारसी भी हैं, ऐसा देश जहां कई धर्मों के लोग रहते हों, ऐसे में आजादी मिली, जिसके कारण आपको बताएं मुसलमानों ने जो इस देश के थे उन्होंने शरीयत के हिसाब से आ, तीन तलाक उसको माना कि हम तो जो है तीन तलाक दे सकते हैं, हम चार शादियां कर सकते हैं और जो पहली बीवियों को हम छोड़ेंगे वो हमारी संपत्ति पर कोई अधिकार नहीं रख सकते, ये हमारे शरीयत में लिखा है। इसी तरह ईसाइयों ने अपना धर्म के अनुसार चर्च में शादी हुई तो उसको मान्यता प्राप्त करने के लिए हिंदू मैरिज एक्ट में एक विवाह लिखा है तो एक ही विवाह जीवन भर करेगा जब तक पहली से तलाक ना हो जाए। और इस तरह से आजादी चलती रही। लेकिन अब जब देश में आजाद हुए इतना टाइम हो गया और ये देखने में आ रहा है कि पर्सनल लॉ के मामले को लेकर उसका दुरुपयोग हो रहा है, वहीं आपको बताएं उत्पीड़न हो रहा है। मतलब महिलाओं का उत्पीड़न इस कदर है कि शाहबानों के केस में हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट तक केस गया, शाहबानों को मुआवजा चाहिए था अपने पति से गुजारा भत्ता, क्योंकि वो गुजारा कैसे करती, पति ने तलाक दे दिया और तीन तलाक बोलकर शाहबानों को अलग कर दिया। और उस समय केंद्र में Congress की सरकार थी, राजीव गांधी उस समय प्रधानमंत्री थे। ये मांग उठी, सारा देश में मुसलमान नेता एक हो गए और उन्होंने कहा कि ये हमारे धर्म में दखलंदाजी है और सुप्रीम कोर्ट ने जो निर्णय दिया है शाहबानों को हर्जाना देने का, हर महीने गुजारा भत्ता देने का उसके पति को, ये हमारे धर्म में दखल है और हम इसको सहन नहीं करेंगे। Congress ने उस समय तुष्टीकरण के कारण संसद के दोनों सदनों में इस बात पर चर्चा की और सुप्रीम कोर्ट के उस हर्जाना दिए गए यानी गुजारा भत्ता दिए जाने के फैसले को पलट दिया। उसका क्या इफेक्ट हुआ कि देश के अंदर धड़ाधड़ तीन तलाक हुए, होते गए और फिर किसी ने दोबारा इस मामले को उठाने की हिम्मत नहीं दिखाई। लोगों को लग गया निचली अदालत से और सुप्रीम कोर्ट तक के पहुंचने में लाखों रुपए खर्च हो जाते हैं जीवन का एक समय बीत जाता है, दसियों बीसियों साल, तब जाकर साहबानों का केस सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा था। और सुप्रीम कोर्ट के फैसले को भी अगर सरकारें तुष्टीकरण के कारण बदल देंगी तो फिर महिलाएं, मुस्लिम महिलाएं कहां जाएंगी? और इसलिए फिर मुद्दा नहीं उठा और उनकी दुर्दशा होती रही, तीन तलाक होते रहे, औरतों को छोड़ता छोड़ा जाने लगा, उनके बच्चों को दर दर की ठोकरें खाने पड़ी। लेकिन अब जब Modi सरकार आई, Modi सरकार ने इस मामले में पहल की, तीन तलाक को प्रतिबंधित करने की बात की। हालांकि तब भी विरोध के सुर उठे, लेकिन अभी और कई मामले होने बाकी हैं। और मामला यह है कि जो समान नागरिक संहिता है उसके अनुसार यदि अपनी पत्नी को कोई तलाक दे देता है पति, तो संपत्ति में भी उसकी संतान और पत्नी का अधिकार होता है। संपत्ति में बच्चों का अधिकार ये अभी तक हिंदुओं के लिए है, लेकिन मुसलमानों के लिए नहीं है। तलाक दे दिया, तीन तलाक ठीक है, तीन तलाक को अगर सरकार ने बैन किया है, सरकार ने उस पर रोक लगाने की बात की है, तो ठीक है, वो कहते हैं तीन तलाक के बजाय हम दो महीने में दे देंगे, लेकिन संपत्ति में अधिकार अभी भी नहीं होगा। इसी तरह आपको बताएं, संपत्ति में अधिकार का मामला हो गया, वहीं आपको बताएं ये शादी का मामला हो गया कि शरीयत है वो एक धर्म के मानने वालों को कहती है जी आप चार विवाह कर सकते हो और हिंदू है तो एक ही विवाह करेगा। इसी तरह आपको बताएं गोद लेने की प्रक्रिया, बच्चे को गोद लेना है उसकी प्रक्रिया में भी कानून अलग-अलग धर्मों में अलग-अलग हैं, जिनको एक करने की बहुत जरूरत है। और आपको एक इंटरेस्टिंग बात और बता दूं कि देश की आजादी के बाद से ही भारत में एक राज्य ऐसा है जहां पहले से ही ये समान नागरिक संहिता लागू है और वो राज्य है गोवा। गोवा के अंदर देश की आजादी के बाद से ही यदि कोई मुस्लिम अपनी पत्नी से तलाक लेना चाहता है तो उसको कोर्ट में ही जाना पड़ेगा, वहां लागू है। इसी तरह क्रिश्चियन, वो पहले से ही चर्च में विवाह कर लिया, लेकिन कोर्ट में रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी है। चर्च का सर्टिफिकेट तभी माना जाएगा जब आप कोर्ट में रजिस्टर्ड हैं। तो ये गोवा में लागू है तो सारे देश में लागू होना चाहिए था। और जिस विषय पे सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ पिचासी में टिप्पणी की उसको ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। क्यों? क्योंकि हर सरकार जो Congress की आई वो सबके सब इसी काम में लगे रहे कि मुस्लिमों को तुष्टिकरण कैसे किया जाए, मुस्लिम को तुष्ट किया जाए, केवल वोट बैंक समझा जाए, महिलाओं को जो दुर्दशा हो रही है होने दिया जाए। वो जानते हैं कि मुस्लिम जो अपनी पत्नियों को आदेश करेंगे कि आपको Congress को वोट देनी है तो वो महिलाएं Congress को ही वोट देंगी। लेकिन आज टाइम बदल गया है। आज जब तीन तलाक के मुद्दे पर Modi जी ने कानून की बात की है, आज समान आचार संहिता के कारण अब उनको गुजारा भत्ता भी देना पड़ेगा, यहां तक कि संतान को संपत्ति में अधिकार होगा।
इसके बाद आपको बता रहा हूं कि बहुत सारे लोग जो शरीयत का हवाला देकर महिला को तलाक दे देते हैं, मुस्लिम महिला को, और ना संपत्ति में कोई अधिकार बच्चों को मिलता है, ना जमीन में गांव की मिलता है, जिसके कारण धड़ाधड़ तलाक हो रहे हैं। अब वो सौ बार सोचेंगे। जब वो सोचेगा कि मैंने पहली पत्नी को तलाक दिया, उसके तीन बेटे हैं, तेरी जमीन का हिस्सा होगा, तो बेटा अगली औलाद फिर कोई शादी भी नहीं करेगा। वो कहेगा बापू तेरे पास तो जमीन ही नहीं बची, शादी कौन करे। तो ये जो है फर्क पड़ेगा, प्रॉपर्टी का बंटवारा और अधिकार ये भी इसमें दिया जाना रहेगा। तो सभी धर्मों के लिए समान होना ही चाहिए। अब हाई कोर्ट ने जब टिप्पणी करी है, इसके पहले आपको बताएं बहुत सारे संगठन इसको लेकर पहले से ही मांग करते रहे हैं, जिसमें राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भी है, वो मांग उठाता रहा है और भारतीय जनता पार्टी के भी ये एजेंडे में रहा है। तो अब ये देखना है कि इसके ड्राफ्ट को कैसे तैयार किया जाता है और कब इसको लागू किया जाता है। लेकिन हाई कोर्ट की टिप्पणी ने इतना तो तय कर ही दिया कि न्यायपालिका भी अब इन चीजों से रूबरू हो रही है और परेशान हो रही है, क्योंकि आप देखिए सारे मामले कोर्ट में ही तो जाते हैं। औरतों को आप देख लीजिए, मैं तो देखता हूं कई जगह महिला थानों के अंदर अगर आप देखेंगे सबसे ज्यादा अगर आपको भीड़ मिलेगी वहां मुस्लिम महिलाओं की मिलेगी, क्योंकि तलाक की आजादी है अभी भी। पत्नी को बिल्कुल ऐसा वस्तु समझा हुआ है कि चाय में चीनी कम है, चलो तलाक तलाक तलाक, तेने जो है आज काम मेरी मर्जी की सब्जी नहीं बनाई तो तलाक हो गया, और देना कुछ है नहीं, ना उनको हर्जाना देना है भरपाई के लिए, ना संपत्ति में बच्चों को कुछ मिलना है। तो इसलिए आसान है, पहली को छोड़ दो, दूसरी फिर एक और शादी कर लो, फिर तीसरी कर लो। और इसको लेकर जो ये हमारे मुस्लिम समाज की बहनें हैं, महिलाएं हैं, ये कई बार सवाल उठा चुकी हैं। महिला वकील कई बार उस पर डिबेट करती हैं टीवी पर आकर, लेकिन खाली डिबेट का मुद्दा बनकर रह जाता है। अब जब ये कोर्ट की टिप्पणी है तो इस पर सरकार को अब ये मौका है अच्छा कि इस पर वाकई विचार करे। और इस देश में जब हम कहते हैं कि सभी धर्म समान हैं, जो अगर कोई खाली या हिंदू की बात करे तो उसको तो कह देते हैं सांप्रदायिक है, BJP सांप्रदायिक है, ये राम मंदिर की बात करते हैं, आरएसएस सांप्रदायिक है, ये केवल हिंदू की बात करते हैं। तो भैया ये आरएसएस वाले अगर BJP वाले हिंदू की बात करें तो सांप्रदायिक हो जाते हैं, तो आप अपने केवल धर्म को लेकर और आजादी मांग रहे हैं, ये भी तो सांप्रदायिकता में आना चाहिए। ये कैसा कानून है कि किसी को चार शादी की छूट है, कोई एक नहीं कर सकता। और शादियां, ये शादी कई करना कि ये सामाजिक व्यवस्था को बिगाड़ता है कि पहली पत्नी जो तलाक दे चुके, जिसको जिसको बच्चे हो गए, जिसकी उम्र शायद अभी ऐसी हो गई कि उसको शायद कोई दूसरा शादी ना करे, कहां जाएगी वो, कहां रहेगी, क्या खाएगी? और इसलिए एक समाज में जो ये चल रहा है, कुव्यवस्था चल रही है, इसके कारण महिलाओं की स्थिति बहुत दयनीय हुई है।
इसके कारण आपको बताऊं धर्मांतरण हो रहा है। मैं ऐसे कुछ लोगों को जानता हूं जो हिंदू थे और उन्होंने केवल धर्म परिवर्तन इसलिए किया कि पहली पत्नी तलाक नहीं दे रही है और उनको किसी से शादी करनी है दूसरी, मतलब उनको इस तरफ जी ललचा रहा है कि एक पत्नी है उसके रहते मैं दूसरी शादी नहीं कर सकता अगर मैं हिंदू रहा, क्योंकि हिंदू मैरिज एक्ट ये कहता है कि जब पहली पत्नी तलाक नहीं देगी तब तक आप दूसरी शादी नहीं कर सकते। और पहली पत्नी यदि इस तरह की पढ़ी लिखी है, समझदार है और वो कहती है मैं तो तलाक नहीं देती, मत रखो तुम मुझे, मत दो खाने को, तलाक नहीं लूंगी, तो जब तक तलाक नहीं होगा अगली शादी नहीं होगी। और इसलिए इस झंझट को, इसको झंझट जो मानते हैं, जिनका दिमाग में फितूर है कि तूने दो शादी करनी है, वो क्या कर रहे हैं, वो मुस्लिम धर्म स्वीकार कर ले रहे हैं, मुसलमान बन गए। अब, अब तो पहली के होते हुए आप दूसरी शादी करने के लिए वैलिड हो गए। और इस तरह से ये धर्मांतरण को बढ़ावा देने के लिए है, जो एक साजिश भी है। तो इस देश में कानूनी रूप से आप एक तरह से धर्मांतरण को छूट दे रहे हैं। तो समान नागरिक संहिता इस धर्मांतरण को रोकेगी, इस, अ, शोषण को रोकेगी, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो किसी और धर्म का हो। केवल वो इस्लाम इसलिए स्वीकार कर रहा है कि उसको शादी करनी है दूसरी, तो ये भी तो गलत है। उसकी मुस्लिम धर्म में, इस्लाम धर्म में कोई आस्था नहीं है। वो टोपी लगाकर कभी खुली हवा में, मतलब मार्केट में या ऑफिस में नहीं निकलता, गोल टोपी लगाकर। वो कभी भी मस्जिद में नहीं जाएगा, वो नमाज नहीं पढ़ेगा, वो रोजे नहीं रखेगा। तो इस्लाम धर्म के प्रति भी तो ये एक तरह से, अ, धोखाधड़ी है, ये तो उसका मिसयूज है। तो इसलिए कई बार मुस्लिम धर्म गुरुओं ने भी ये बात उठाई है कि भाई अगर शादी के लिए कोई धर्म परिवर्तन करता है तो ये गैर जायज है, ये नाजायज है। और इसको अब मांग उठने लगी है। जो पढ़ा लिखा समाज है, जो इस्लाम धर्म के भी धर्मानुयायी हैं, मानने वाले हैं, पढ़े लिखे समाज अब इसको कहने लगे हैं कि ये जो चल रहा है ये रुकना चाहिए। तो वाकई में ये एक बहुत बड़ा कदम होगा केंद्र अगर इस पर तत्काल प्रभाव से एक्शन लेगी, और इसके चलते ही आप देखेंगे फिर जो है बहु विवाह रुकेंगे, महिलाओं की दशा सुधरेगी। लव जिहाद जिसको लेकर अलग से कानून योगी जी ने बनाया है, देश में मांग उठ रही है, इस कानून की फिर अलग से कम जरूरत पड़ेगी, क्योंकि जब व्यक्ति एक शादी कर लेगा और उसको दूसरी करने की छूट नहीं होगी, तब वो विचार करेगा कि इसी पत्नी को मैं क्यों ना रखूं, मजबूरी होगी उसकी जीवन भर। तो ये बहुत सारी चीज इस एक कानून में है, इसको लागू हो जाना चाहिए। वंदे मातरम।